जहाँ कल रामनवमी के त्योहार का जश्न पूरा देश मना रहा था, तभी इंदौर में मातम पसर गया। जब इंदौर के Beleshwar mandir में अचानक मंदिर की छत गिर गई और लोग छत के नीचे बने कुएँ में गिर गए। मंदिर में कन्या पूजन का आयोजन चल रहा था। मंदिर में लोगों का जमावड़ा भी था। अचानक मंदिर परिसर में बावड़ी की छत ढह गई और भीड़ सीधे बावड़ी में जा गिरी। इस दर्दनाक हादसे में 35 लोगों की मौत हो गई। हादसा इतना भयानक कैसे हो गया कि पल पल में मरने वालों का आंकड़ा इतना बढ़ गया। इसके पीछे छिपे हैं तीन प्रमुख कारण जिसकी वजह से इतने लोगों की मौत हो गई। नंबर एक, प्रशासन की लापरवाही। हादसे के बाद अब जिम्मेदार अपना अपना पल्ला झाड़ते नजर आ रहे हैं। पता चला है कि यहाँ के रहवासी लंबे समय से निगम, कलेक्टर और अन्य विभागों को यहाँ चल रहे अवैध निर्माण और अतिक्रमण की शिकायत कर रहे थे। कोई भी अधिकारी सुन नहीं रहा था। ये भी पता चला है कि प्रशासन को कहा गया था कि मंदिर में जीर्णोद्धार किया जा रहा है, ना कि नीचे बावड़ी को ढक दिया गया है और प्रशासन को पता ही नहीं चला। नंबर दो, कमजोर निर्माण। मंदिर परिसर में बावड़ी को ढक दिया गया था। इसके ढकने के लिए सरियों का जाल बनवाया और उस पर टाइल्स बिछवा दी गई। आरसीसी छत भी भरवाई गई होती तो हादसा नहीं होता। आयोजन के दिन इसी कमजोर निर्माण पर दरी बिछा दी गई और लोगों को एकत्र कर लिया गया। जैसे जैसे वजन बढ़ता गया, निर्माण भी थकने लगा। जब लोग आहुति देने आगे बढ़े और भार एक जगह आया तो निर्माण पूरी तरह धंस गया और लोग सीधे बावड़ी में जा गिरे। नंबर तीन, बावड़ी में पानी का होना। मंदिर परिसर में जिस बावड़ी को ढका गया था उसमें पानी और गाद जमा थी। हादसे के वक्त जैसे ही लोग गिरे वे दबते चले गए। ऊपर वाले लोगों के बाहर निकलने की जद्दोजहद में पैरों तले नीचे मौजूद लोगों को रौंदा गया। पानी होने से वे डूबते गए और जान गंवा बैठे। पता चला है कि हादसे में करीब दो घंटे बाद प्रशासनिक मदद पहुँची थी। तब तक नीचे गिरे लोग खुद ही बाहर निकलने के लिए छटपटा रहे थे और नीचे दबे लोग और नीचे दबते गए और कुल पैंतीस लोगों ने अपनी जान गंवा दी।